उन्नीसवा एशियन गेम्स 23 सेप्टेंबर से 8 ओक्टूबर तक चीन के हांजू में आयोजित होने वाला है और इसके लिए भारत ने अपने एथलीट्स के नामों की घोशना कर दी है तो कितने एथलीट जाएंगे इस खेल में हिस्सा लेने के लिए वो आज आपको होगा कि इन एथलीटों से कम से कम हम क्या उमीद कर रहे हैं नमस्कार आप देख रहें न्यूज बाइसकोप और मैं हूरा की श्रंजन एशियन गेम्स 23 सेप्टेंबर से शुरू होने जा रहा है हांग जो में हलाकि कुछ खेल जो हैं वो पहले शुरू हो जाएंगे लेकिन जो उसका आरंब होगा वो 23 सेप्टेंबर से होगा और आपको बता दूँ कि इसके लिए भारत के जो हैं वो 634 एथलीट जो हैं वो इसमें हिस्सा लेने के लिए हांग जू जा रहे हैं और आपको बता दूँ कि इसमें जो सबसे बड़ा दल होगा वो एथलेटिक्स का दल और athletics में सबसे जाधा 65 खिलाड़ी शामिल किये गए है 65 एथलीट जो है athletics की असपर्धा में हिस्सा लेंगे Ashian Games में जो भारतिय जो 634 खिलाड़ी वो 38 खेलों में हिस्सा लेंगे 38 खेल असपर्धाइन होंगी और उसमें भारतिय खिलाड़ी जो है अपना दावा ठोकेंगे स्वाण पदक जीतने के लिए आपको बता दू कि ये सबसे बड़ा दल है आज तक का भारत का और आपको ये भी बता दू कि जो इंडियन ओलंपिक असोसियेशन है उसने जो है आट सो पचास एथलीट को रिकमेंड किया था लेकिन जो मिनिस्ट्री अब जब भारतिये टीम हांगजू पहुचती है तो वहाँ पर क्या उमीदे है अगर हम उमीदों की बात करें तो अगर हम इस तरह से देखें कि एशियाई खेलों में भारत का अस्थान क्या रहा है तो आपको बता दू कि अगर हम ओवराल मेडल्स पर जाएंगे तो भारत का जो अस्थान है वो पांचवा रहा है तो इस बार जो भारत के लिए सबसे बड़ी चुनौती है वो यह है कि वो कम से कम टॉप फाइब में तो शामिल हो क्योंकि जो पिछला जो आपको जकारता में जो एशियन गेम्स हुआ था 2018 में वहाँ भारत ने अब तक का अपना बेस्ट प्रदर्शन तो किया था लेकिन जो रैंक का मामला है वहाँ पर भारतीय टीम जो है वो पिछल गई थी और आठवे रैंक पर चली गई थी मतलब साथ देशों ने उससे ज्यादा मेडल हासिल किये थे 2018 इशियन गेम्स में तो भारत के सामने सबसे बड़ी चुनौ होती है कि वो अपने आपको टॉप फाइब में तो कम से कम बनाये रखें वैसे हम सभी की कामना है कि वो टॉप थ्री में रहे तो इससे बहतर कुछ नहीं हो सकता लेकिन ये बात भी है कि एशियन गेम्स में चीन, जापान, दक्षिन, कूरिया जैसे देश हैं जो तगड़ अस्थान पर है रैंकिंग में और जापान दूसरे नंबर पर है रैंकिंग में अगर हम ओवराल रैंकिंग की बात करें एशियाई खेलों में पदकों के आधार पर तो इस बार जो भारती एक एथलीट गए हैं वहाँ उनसे बहुत उम्मीदे हैं और जैसा मैंने आप से कह कि एथलेटिक्स में जो है वो सबसे जादा एथलीट भेजे गए हैं और पिछली बार भी भारत ने एथलेटिक्स में शांदार प्रदर्शन किया था और नीरज चोपड़ा के नितरितु में जो एथलेटिक्स की टीम जाएगी तो मुझे लगता है कि वो इस बार भी बहत प्रदर्शन करेगी 65 एथलीट हैं इसके अलावा रोइंग में 33 खिलाड़ी जा रहे हैं और शूटिंग में 30 हैं तो 30 शूटर्स हैं तो पदकों पर कितने शूटर्स निशाना लगाते हैं इस पर भी जो है हमारी नजरें बनी रहेंगी हलाकि वेट लिफ्टिंग में सिर्फ दो जो है वेट लिफ्टर गए हैं उनसे भी पदक की उमीद है मीरा बाई चानू वहाँ पर होंगी उनसे भी पदक की उमीद है इसके अलावा रिसलिंग हमेशा से भारत का मजबूत पक्ष रहा है एशियन गेम्स में उसमें पदक की उमीद है कबड़ी में भारत का रैंकिंग की बात करें तो भारत एक मात्र यही एक असमर्दा है जिसमें रैंक में नमबर वन है तो हम उमीद करते हैं कि कबड़ी में भारत इस बार स्वन पदक जीतेगा क्योंकि 2018 में जो पुरुष कबड़ी टीम है वो फाइनल में इरान से हार गई थी तो उस हार का हिस चुकता करेगी भारत की कबड़ी टीम और इस बार फिर से गॉल्ड जीतेगी क्रिकेट शामिल हुआ है उससे बहुत सारी उमीदे हैं भारत ये क्रिकेट टीम से हाकी में भारत पूरे एशिया में नमबर वन रैंकց की टीम है सबसे ज़ादा जो रैंकिंग है वो भारत की ही है सबसे अच्छे तो वहाँ पर भी हम गोल्ड की उमीद कर रहे हैं पूरो शौके में तो कुल मिलाकर एशियाई खेलो में जो एथलीट जा रहे हैं उन सबसे जो है हमारी उमीदे बहुत जादा है और हम उमीद करते हैं कि भारत का इशियन गेम्स में मेडल्स के लिहाँ से जो बेस्ट प्रदर्शन रहा है 2018 में उससे भारतिये टीम इस बार बिटर करेगे आपको बता दें कि 2018 में भारतिये टीम ने 70 मेडल जीते थे जिसमें कि 16 स्वन पदक थे तो हम इस बार उमीद कर रहे हैं कि स्वर्ण पदकों की जो संख्या है वो 20 से जादा हो और यही हम कामना भी करते हैं और भारतिये खिलाडियों में वो दमखम है इधर हाल के दिनों में खेल की दुनिया में इंडियन एथलेट्स ने कमाल का प्रदर्शन किया है एथलेटिक् और हम उमीद करते हैं कि एशियन गेम्स में भारतिये खिलाड़ी जो है वो लाजवाब प्रदर्शन करेंगे और देश को गौरवान विद करेंगे अभी के लिए इतना ही इजासत दे नमस्कार